हम एक नया कानून लाएंगे, पहली नौकरी पक्की। चाहे आप आदिवासी हो, दलित हो, गरीब, जनरल कास्ट, माइनॉरिटी, जो भी हो, कोई भी भाषा बोलो, अगर आप ग्रेजुएट हो, कॉलेज यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट हो, डिप्लोमा होल्डर हो, तो आपको हम एक पहली नौकरी का अधिकार देने जा रहे हैं। आप सब, आप सरकार से नौकरी मांग सकोगे, हाथ उठा के आप कहोगे देखो मुझे इंडिया गठबंधन ने अधिकार दिया है, एक साल की नौकरी का अधिकार दिया है, सरकार को देने ही पड़ेगी। कहां मिलेगी? प्राइवेट सेक्टर, हिंदुस्तान की सबसे बेहतर कंपनियों में, पब्लिक सेक्टर, HAL, BHEL ऐसी कंपनियों में, सरकारी ऑफिसेज में, सरकारी अस्पतालों में, सरकारी कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज में एक साल की नौकरी होगी, बेहतरीन ट्रेनिंग मिलेगी, काम करना सीखोगे और बैंक अकाउंट में साल के एक लाख रुपए मिलेंगे। एक झटके से करोड़ों बेरोजगारों के बैंक अकाउंट में हम एक लाख रुपए साल के डालेंगे, आठ हजार पांच सौ रुपए महीने के, खटाखट खटाखट खटाखट, जैसे इन महिलाओं का होगा वैसे युवाओं का होगा। और एक साल के बाद अगर आपने अच्छा काम किया, आपकी नौकरी परमानेंट हो जाएगी। करोड़ों युवाओं को बैंक में पैसा मिलेगा, ट्रेनिंग मिलेगी, हिंदुस्तान को दुनिया की सबसे बेहतरीन ट्रेंड वर्कफोर्स मिलेगी। और ये जो दीवार narendramodi ने बना रखी है हिंदुस्तान के युवाओं के सामने जो लगा रखी है, इस दीवार को हम तोड़ देंगे, आपको रोजगार मिलना शुरू हो जाएगा। अग्निवीर योजना को हम खत्म कर रहे हैं। हम नहीं चाहते कि दो तरीके के शहीद हों। अगर हिंदुस्तान की सेना में कोई लड़ेगा, शहीद होगा, तो दोनों को शहीद दर्जा, शहीद का दर्जा मिलेगा, दोनों को पेंशन मिलेगी, दोनों के परिवारों की रक्षा होगी। इसलिए अग्निवीर योजना को हम रद्द कर रहे हैं। ये योजना आर्मी ने नहीं बनाई है, ये narendramodi की योजना है, उनकी ऑफिस की योजना है, इसको हम खत्म कर रहे हैं। गलत जीएसटी इन्होंने लागू की, पांच अलग-अलग टैक्स, इस जीएसटी को भी हम बदल रहे हैं। पांच अलग-अलग टैक्स नहीं होंगे, एक टैक्स होगा, कम से कम टैक्स होगा, गरीबों पर टैक्स जिस प्रकार से ये कर रहे हैं हम उसको कम करेंगे और सिंपल बना देंगे। ये हम आपके लिए करना चाह रहे हैं। यहां पे झारखंड में आपकी मांग है, सरना कोड की मांग है, उसको हम इंप्लीमेंट आपके लिए कर देंगे। देखिए, एक बात मैं आपको बताना चाहता हूं, आपका, आदिवासियों का और इंदिरा जी का, मेरे परिवार का बहुत पुराना रिश्ता है। आप एक बात समझ के चलिए कि दिल्ली में मैं आपका सैनिक हूं, मैं आपकी रक्षा करूंगा दिल्ली में, और जो भी आप मुझसे चाहेंगे आप मुझे बताओ, मैं पूरी कोशिश करके आपका काम जो भी हो करूंगा। आपका जल, आपका जंगल और आपका जमीन का जो अधिकार है उसके लिए आपके साथ कंधे में कंधा मिलाकर मैं लड़ूंगा। भाइयों और बहनों, आपको निर्णय लेना है, या अदानी की सरकार बनानी है, मोदी की सरकार बनानी है, मोदी और अदानी जी की, या फिर किसानों की बनानी है, गरीबों की बनानी है, आदिवासियों की, पिछड़ों की, दलितों की सरकार बनानी है। रोजगार देने वाली सरकार, करोड़ों लाखपति वाल, बनाने वाली सरकार बनाइए। ये जो 22 लोगों के लिए narendramodi काम कर रहा है, अब इसको खत्म करना है। सरकार को गरीबों के लिए, कमजोर लोगों के लिए काम करना चाहिए।